तो किसी भी वैशनों का अगर तीरो भाव दिवस हो तो ये दुख का भी विशे और हर्ष का भी विशे है दुख का भी विशे इसलिए है क्योंकि उस वैशनों के हम अभी वपू सेवा नहीं कर भाएंगे अभी हर्ष का भी विशे इसलिए है कि इस दिन वह वैशनों भगवान की नित्ति लिला में परवेश कर जाता है तो ये हर्ष का भी विशे है अब जैसे नरोतमदास ठाकुर कह रहे हैं से संगना पाया कांदे नरोतमदास ये लाइन बोलना असान है इसको अनुभव करना बड़ा मुश्किल काम है से संगना पाया कांदे नरोतमदास कौन रोडा है किसी वैशनों के विरे में हम तो हमें तो किसी वैशनों से बिरे महसूस नहीं हो रहा हमारे लिए तो सारे दिन एक समान चल रहे है क्यों ऐसा है ऐसा इसलिए है क्योंकि हमारा किसी वैशनों से संबंध नहीं है हमारी किसी वैशनों में आ सकती नहीं है प्रेम नहीं है बिना प्रेम के विरे नहीं होता अगर विरे कानभव करना है तो पहले प्रेम करना सीखना पड़ेगा अगर भगवान से विरे कानभव करना है तो पहले वैश्नमों से विरे कानभव करना पड़ेगा अगर अपने आचारेों से विरे कानभव करना है तो पहले जो वर्तमान भक्त हैं उनसे विरे कानुभव करना पड़ेगा क्यों क्योंकि हमारे बुद्धी कम है मंद सुमंद मत्यो मंद भाग गही उपाद रिता हमें पहले जो वर्तमान वैश्नव हैं पहले उनसे अच्छे संबंद बनाएंगे उनके साथ ऐसे मिलकर रहेंगे कि वो वैश्नव हमारे प्राण बन जाए उन वैश्नव के बगार जीना दुरबर हो जाए ऐसे संबंद बनाने पड़ेंगे और हम पहले भी चर्चा कर सुके हैं कि ऐसे संबंद बनाने के लिए किसी परकार की ट्रेनिंग की आवश्रक्ता नहीं हैं हम सब पिएश्टी हैं इसके अंदर हम अपने माँ भाई बैन पती पत्नी बच्चों के साथ ऐसे संबंद है कि प्राण छूटते दीखते हैं उस भावना को हमने अपने परिवार से हटा कर वैश्टनों में निवेशित करनी है बस इतना है कोई स्पेशल उसके लिए क्लास सेमिनार देने के जुरूत नहीं है कि कैसे वैश्टनों से संबंद बनाने है सब को पता है करता कोई नहीं है पता सब को है कि संबंद कैसे बनाने है छे तरह के पृति लक्षन क्या होते हैं सबको पता है कर कोई नहीं रहा हूँ कोई ऐसा माई का लाल भग्त दिखाई नहीं दे रहा जो कि कर रहा हूँ क्यों क्योंकि हमें जरूरत महसूस नहीं हो रही हम सोचते हैं कि गुरू शिर्ण प्रभपान, क्रिष्ण और चलो कुछ लोग गौर रेता है बस बात खत्म हो जाती है वैशनों का भग्तों का जो संसार है भग्ति का यहीं पे सिमढ जाता है बस उसके आगे तो बढ़ता ही नहीं है यहां तक कि जो छोटे-मोटे वैशनव है, उनको तो छोड़ी दो वो तो किसी गिंती में नहीं आते तो यह क्या कर जो तुम याज क्या पागल पंती है पर्दा भट जाएगा कान का चोटे-मोटे वैशनव की तो गिंती नहीं है वो तो किसी गिंती में नहीं आरे गुरु के गुरु भाईयों से नफरत हो जाती है हमें उनके साथ संबंद बनाने में हमें मौत आ जाती है ये हालात है बेसिकली हम लोग चतन्य महापरभु की जायत बोड़ रहे हैं ये नहीं देख रहे हैं कि चतन्य महापरभु कर क्या रहे हैं उनके जो आचरने, उनकी शिक्षा को अपने जीवन में उतारने की कोई कोशिश नहीं है हमारे में, ना कर रहे हैं, ना करने की कोशिश कर रहे हैं पता नहीं हम क्या सोच रहे हैं कि कैसे भगवत धाम चले जाएंगे यह तो हमारे दिमाग में कोई बहुत बड़ी गलत फेहमी है कि श्रीला प्रभपात के पास बैक डॉर की चावी है बस जाएंगे वो खोलेंगे अंदर खुश जाएंगे इधाय क्या मतलब क्या चोरी-चकारी में विश्वास रख ते हो यार क्या मतलब है इसका तक जाएंगे हम हम तो गजे बाजे के साथ मुखेदवार से पर्वेश करेंगे प्रभपात को पर्णाम करते हुए क्यों आम परुपात को बोलेंगे कि जी आप अपनी सेवा चोड़के बैक डॉर पर आजाना मैं वही से एंटर करूँगा क्या मतलब है यार क्या मतलब इतनी बख्वास हमारे दिमाग में विचार चलते हैं कई पार तो खुद से ही नफरत हो जाती है अरे ऐसे विचार किसी समझदार आध्मी में आजा कैसे सकते हैं मतलब इतनी पैक डॉर से जाएंगे हम बैक डॉर से जाएंगे अरे भų ख्यूर से जाएंगे परोगत बोल ओल दोलने हैं अरे आजओum लानी की कोशिष करो तो 50 आई जाएंगे और अगर पचास के चक्कर में रोगे तो गए काम से ये common एक basic simple logic हमारे दिमाग में नहीं गुसरा इसलिए प्रभुपात बोड़ रहे थे कि देखो तुम सब मायावादी हो ऐसा नहीं है मायावादी इस मंदिर के भार कहीं घूम रहे हैं हम सभी मायावादी हैं क्योंकि हम सब वैशनों से जैसे नरोतम्तास ठाकुर विरे कानभव कर रहे हैं ऐसे हम लोग तो नहीं कर रहे हैं वैशनों के साथ ना जिंद्य जाकतों के साथ ना जो शरीर छोड़ शके उनके साथ हैं कोई लिंक नहीं है, कोई संबंध कहीं से दिखनी रहा, चलो. सो यह जो भजन हम गा रहे हैं, जे आनिलो प्रेम धना, यह रोज रोज नहीं गाना चाहिए, अगर इसका मतलब समझ में आ गया, तो दिमाग खराब हो जाएगा, यह सिरफ तभी गाना चाहिए, जब वैष्णो कतिरो भावो, तब भी गा के विरे कानभव कर लो, तो समझो, स्वर्ग मिल गया, बोलते हैं, स्वर्ग बड़ी चीज है, तो समझो, स्वर्ग मिल गया, अगर ऐसा कर रिया तो, तो रामानंद राये, आप सब को पते ही है, चतने महाबरू के, बहुत ही अंतरंग पार्षद है, अंतरंग के भी अंतरंग पार्षद है, रामानंद राये और रामानंदराय जो है वो थ्रीन वन है रामानंदराय जो है एक में तीन विभूतियां उनके अंदर उनके जो प्रविष्ट हैं उनके अंदर रामानंदराय अरजुन भी है रामानंदराय ललिता सक्की भी है और रामानंदराय विशाखा सक्की भी है कई लोग बोलते हैं कि वो विंदावन के अरजुन सक्खा भी है लेकिन मैं उसको कनफर्म नहीं कर पाया इसलिए बोलने रहा है कई लोग ऐसा भी बोलते हैं कि अरजुन सक्खा है अब अगर रामानंदर आए अरजुन है तो कितनी अधुद बात है आप लोग सोचो कि भगवान कृष्ण ने अर्जुन को उपदेश दिया अब भगवान कृष्ण अर्जुन से उपदेश ले रहे है कितनी अद्बुद बात है नहीं पहले उपदेश दिया शिक्षा धी अब शिक्षा ले रहे हैं जो टीचर है वो स्टूडेंट बन गया, जो स्टूडेंट है वो टीचर बन गया दो कारण है इसके, दो कारण है पहला कारण ये है कि जैसे भगध भगवान की महिमा बढ़ाने के चक्कर में रहते हैं इसी तरह भगवान भी हमेशा यही चिंता करते हैं कि कैसे उनके भक्त की महिमा बढ़ेगी उसके लिए भगवान किसी भी हद तक जाने के लिए तयार रहते हैं यही कारण है कि चेतन्य महापुर्भु ने श्रीला इश्वरा पुरी को अपना गुरु स्विपार किया चतन्य महापर्भु को गुरु किया शक्ता नहीं है लेकिन श्रीला इश्वरापुरी की जो श्रद्धा थी जो सेवा थी श्रीला माध्वेंदर पुरु में और जो श्रीला माध्वेंदर पुरी का आशिरवाद था श्रिला इश्वपुरी को उसको फली भूत करने के लिए उसको फली भूत करने के लिए चतने महापुरु ने श्रिला इश्वपुरी को अपना गुरु स्विकार किया और कैसे स्विकार किया वो भी बड़ी अद्बूत बात है आज उस पे बात नहीं कर पाएंगे तो गुरु शिष्य बन गए शिष्य गुरु बन गए महिमा बढ़ा दी लेकिन महिमा बढ़ाने के साथ महिमा बढ़ाने के लिए सिरफ चतने महापरुप ने खुद शिक्षा गरहन ने की ऐसा ने की अकेले खुदी शिक्षा गरहन कर ली चतने महापरुप के पास एक बहुत ही उच्छ कोटी के भ्रामन आये थे प्रद्युम्न मिश्रा तो चतने महापरुप से उन्होंने बोला कि हे महापरुप प्लीज मुझे आप क्रिशन कथा सुनाईए चतने महापरुप के पास जाना और ये प्रात्ना कर पाना कितनी बड़ी बात है चतने महापरुप क्या कह रहे है कि मेरे में तो ताकत ही नहीं है क्रिशन कथा लगने कि मुझे ताकत नहीं है अगर तुमने कृष्ण कथा सुननी है तो जाके रामानंद राये से सुनो रामानंद राये से जाके सुनोंगे तो तुम्हें बहुत सुख की प्राब्दी होगी तो प्रद्यमन मिश्र गए रामानंद राये के पास तो रामानंद राये के जो सेवक है उन्होंने ड्राइंग रूम में बिठाया को बैठो अभी वो दो दासिया है जगनात मंदिर की उनको जो है वो जगनात वरलब नाटक उनको सिखा रहे हैं उनको तो उसके उसने पूछा परदेवन मिश्ट में कौन कोन है वहाँ पर वहाँ कोई नहीं है बस वो दो देवदासिया है और रामनद्रा है तो परदेवन मिश्ट का जो दिमाग है वो इसको एक्सेप्ट नि कर पाया इसको स्विकार ने कर पाया उसने का ऐसा कैसे हो सकता है मतलब ये क्या हो रहा है हमें तो दूर हैना चाहिये और वापेश जाकर चैतने महापरभु को शाम को प्रणाम किया तो चैतने महापरभु ने का सुनली कृष्ण कहता सुनली तो पर्द्यम्न मुष्ण ने का वो तो देवदासियों के साथ में वो एकांत में उनको सिखा रहे है को शरीर की मालिष कर रहे है क्या हो रहे है चैतने महापरभु ने का देखो जो रामानन्द राय कर रहे है वो किसी के बस की बात दिने कि वो इतनी सुन्दर देवदासियों को चूरे है लेकिन मन में विकार उत्पन ही हो रहा है हम लोग सुंदर इस्तिरी को देखते ही मन में विकार आ जाता है सुंदर इस्तिरी तो चलो छोड़ो यार मतलब इस्तिरी को देखके मन में विकार जाता है बक्ति सिधानता सुरसित ठाकुर एक कतम और आगे बढ़ जाते हैं बक्ति सिधानता सुरसित ठाकुर कह रहे हैं इस तरी को छोड़ दो इस तरी की परतिमा को देख के मन में विकार आ जाता है ऐसी हालत है हम जैसे बद्ध जीओं की लेकिन जब रामनंद राए जब रामनंद राए देवदासियों के शरीर पर तेल लगा रहे थे तेल की मालिश कर रहे थे उनको सिखा रहे थे कांथ में तो चतने महापरुपु ने परदुनमिष्ट को बोला कि मुझ अब शरीर को छूरे हैं तो ऐसा ने सोच रहे कि मैं इस तरी को छूरा हूं उनको ऐसा लग रहे है कि मैं जैसे लकडे ही हां? पथ्थर को छूरा हूं कुछ विकार उन्याराfast कै सल्ग में भगवान के विकार को हात लगाते हैंनsemble कोई विकार नहीं आता है अब भगवान का विगरे की सेवा करते हैं कोई विकार नहीं आता हमारे मिन में जब पहली बार मैं जब भ्रामत दिक्षा मिली तो मेरे मन में बड़ा जोश था कि अब जीवन बदल जाएगा अब कमाल हो जाएगा अब तो भगवान के विगरे के पास पहुँच गया अब तो अब छूने से कौन रोग लेगा मुझे और ऐसा हुआ मुझे उपलक्ष नहीं पता लेकिन मैं पंजाबी बाग आल्टर में गुश गया और आल्टर में गुश गया मैंने राधिकार अबंजी के चरण चुड़ी है मैंने कुछ नहीं हुआ जैसे गया था वैसे ही भारा आगया कुछ नहीं हुआ कोई रोई नहीं खड़े हो ने मेरे शरीर के उल्कुल जो काम आशनाय लेकि अंदर गया था वही लेके भारा गया कुछ चेंज नहीं हुआ भगवान के भक्त बिल्कुल उल्टा चल रहे है भगवान को देखते ही विकार आ जाता है और सुंदर इस्त्रियों के शरीर को छूबी लिया तो कोई विकार नहीं आ रहा सोचो क्या हालत है हमारी कितने खराब हैं हम लोग मैं अपने लिए बोल रहा हूँ आप अपने लिए मत सोचेगा सोच सकते हूँ सोच भी ले ना लेकिन मैं अपने लिए बोल रहा था बेशी के लिए भगवान के विकरे के चूटे कोई विकार नहीं आता हमारे अंदर इतनी खराब हालत है हमारी तो कृष्णदास कविराज गुस्वामी बोल रहे है कि देखो ऐसा नहीं है कि चैतने महाप्रभू ने केवल रामानंद राय से परद्युम्न मिष्ट को शिक्षा दिलवाई चैतने महाप्रभू ने हरिदास ठाकूर से नाम की महिमा कहलवा दी नहीं महाप्रभू ने दिलवादी और सनातन गोस्वामी रूपा गोस्वामी शिल्फरुपात बोल रहे है दोनों करीब करीब मुस्वान बन चुके थे और ये बात रूपा गुस्वामी सनातन गुस्वामी ने स्विकार भी की रूपा गुस्वामी सनातन गुस्वामी जब साकर मलिक और दबीर खास जब चतने महापरभु से मिले पहली भार रामा केली में तो चतने महापरभु ने बोला इधर आओ उन्होंने बोला हम नहीं आते हैं हम आपके सामने नहीं आ पारें हमें बहुत शरम आ रही है हमारा मन इतना दूशित है हम इतने खराब काम कर रहे हैं हम तो मुसल्मानों से भी गए गुझने हैं मुसल्मान अगर कोई बोले मुसल्मान खराब है तो हम तो उनसे भी गए गुजने हैं, मुसल्मानों से हमारी बड़ी बुरी आनत है, हम कैसे आपके सामने आ जाएं तो खुद रूपा को सामी, सनातन को सामी इस चीज को स्विकार कर रहे थे कि हम तो मुसल्मानों से भी गए गुजने हैं चतन्य महापरपु ने उन दोनों से उन दोनों से चतन्य महापरपु ने सनातन को स्वामी से भक्ति के जो सिध्धान्त है उसका परचार करवाया भक्ति के सिध्धान्त का परचार करवाया और श्री रूप द्वारा व्रजेज प्रेम रस लीला और जो रूपा को स्वामी के माध्यम से वरज की प्रेम रस लीला का परचार करवा दिया हमने तो चतने महापरभु ने चतने महापरभु ऐसा क्यों कर रहे हैं? चतने महापरभु इस सिध्धान्त की स्थापना कर रहे हैं यही कृष्ण तत्व वेता से गुरु है जो कृष्ण ब्रामन दिख्षित बन गए ओ, अपने मन में घमन मत लेकाना अपने ऐसा कुछ मत सोचले ना, ओ हम तो बड़ी कमाल की बात हो गई हम तो दुआज बन गए, हम तो ब्रामन बन गए अरे चतने महाप्रभू तो विनम्रता के भूके हैं चतने महाप्रभू गर्व के भूके नहीं है यही कृष्ण तत्व वेता सही गुरु है यह याद रखना चीए तो चतने महाप्रभू ने रामानंद राये के द्वारा हरिदास ठाकूर के द्वारा रूपा गो स्वामी के द्वारा सनातन गो स्वामी के द्वारा इस सिद्धान्त की स्थापना की ये चारो लोग रामानंद राये तो आप देखो जनम से शुद्रें और विशे ही हैं राजा के नौकर हैं विशे ही हैं महापरभु कह रहे हैं मैं विशही लोगों का संग नहीं कर रहा लेकिन चतने महापरपु ने रामानंधराय को मिलते ही गले से लगा लिया और दोनों रोना शुरू कर दिया दोनों ने शुद्र है विशही है ऐसे व्यक्ति से चतने महापरभु ने खुट तो शिक्षा स्विकार करी और इतने उच्छ कोटी के ब्रहामन पर दिम्न मिश्र को चतने महापरभु ने वो भी रामानंद रायसे शिक्षा दिलाई श्रीला पर अपात करें ये इसकौन का आधार है इसकौन इसी सिद्धान्थ पर चल रहा है इसकौन पूरी तरह से शुद्ध है इसकौन जो चतने महापरभु कर रहे है एक्चुली मैं श्रीला पर अपात ने इतनी कमाल की बात बोली है श्रीला पर अपात बोले है कि चतने महापरभु की लिलाओं में और इस कौन में कोई फरक नहीं है वो बोड़ रहे हैं कि इस कौन चैतन्य महापरवों की शिक्षाओं का यथा रूप पालन कर रहे हैं इसलिए कोई भेद नहीं है जो लाब लोगों को चैतन्य लीला में प्राप्त हुआ भक्तों को वोई लाब इस कौन के अंदर रहकर सेवा करने से प्राप्त हो जाएगा बशर्ते आप में निष्ठा है आप में घंभीरता है आप पूरी निष्ठा से अगर कारे कर रहे हो ये चतन्य महापरवों ने ये शिला प्रुपाद चतन्य महापरवों की लीला से इस कौन को निकाल के ला रहे है हम लोग अगर इसको सस्ते ढंग से ले तो हमारा दुर्भागी कहा जाएगा बेसी कर ली तो जब चतन्य महापरवों मिले रामानंद राय से और उनसे शिक्षाएं घ्रहन की तो दो बड़ी महतववों बाते हुई दो बहुत महतववों बाते हुई चतन्य महापरवों ने पहले तो रामानंद राय को भूला कि रामानंद राय मैं तुम्हारा बहुत कृतग्य हूँ कि तुमने मुझे कृष्ण कथा सुनाई मैं तुम्हारा बहुत किर्टग्य हूँ मैं तुम्हारा धन्यवाद कैसे करूँ ये पहली बात और दूसरी बात क्या है दूसरी बात क्या है कि चतने महाप्रभू ना केवर रामानंद राय के किर्टग्य थे बलकि चतने महाप्रभू सारबोम भटाचारे के भी करतके थे चतने महापुर्भु ने रामानंद राय को बोला कि मैं सारबोम भटाचारे का भी भूत करतके हूँ आभारी हूँ कि उन्होंने मुझे तुमसे मिला दिया अगर वो मुझे नहीं बताते मैं तुमसे कैसे मिल लेता जो ये सुख मुझे मिला है ये सुख मुझे कैसे प्राप्त होता ये भौत ही शिक्षा प्रत बात है अगर हमें हमें जो भी व्यक्ति इस कौन में लेके आया जिस भी व्यक्ति ने हमें भक्ति में लेश मात्र भी हमारी मदद किये भक्ति में आने के लिए, भक्ति में रहने के लिए, भक्ति में आगे बढ़ने के लिए हमें पूरा जीवन उस भक्त कई प्रती आभार प्रकट करते रहना चाहिए हमें किर्टग्य रहना चाहिए ऐसा नहीं है कि दूसरा कोई और श्रेष्ट या अलग कोई उन्नत वैष्ण न मिल गया पीछे वाले को ठोकर मारी आगा निकल गया बिल्कुल बक्वास है सिद्धान चतन्य महाप्रभु तो ऐसा नहीं कर रहे चतन्य महाप्रभु तो रामानंदराय से मिल लिए इतना सुक का अनभव कर लिया फिर भी भूले नहीं सारभुम भटाचारे को हमें भी नहीं बूलना चाहिए हमें याद रखना चाहिए कि किन किन वैष्ण उने हमें भक्ति में ले के आए और भक्ती में रहने के लिए आगे पढ़ने के लिए हमारी मदद की उनकी कृतग्यत आप पुरकट करनी चाहिए और साथ मैं भगवान से प्रातना करनी चाहिए हे भगवान जैसे उन्होंने हमारी मदद किये मैं उनका इतना भारी हूँ आप प्लीज मुझ पे कृपा करें ना करें उन पे जरूर विशेश कृपा किजिए अगर हम ऐसा भगवान से प्रे करेंगे तो भगवान ऐसा हुई नहीं सकता कि भगवान आप पे प्रसंद नहीं हो जाए ऐसा हुई नहीं सकता इंपॉसिबल है कि भगवान आपसे प्रसंद नहीं हो जाएंगे लेकिन ये प्राथना करनी पड़ेगी आप बोलो हिर्दे में नहीं आ रहा अरे लिख के ले जाओ तो भी बोल देना काम बन जाएगा बोलते रहोगे बोलते रहोगे कभी ना कभी भगवान की करपा से भाव भी आ जाएगा पहले बोलना तो शुरू करो पहले अपने करतक्यता तो परकट करो दूसरे भक्तों के परती तो बात बनेगी तो जो चतन्य महापरफु की श्री रामानंद राय से चर्चा हुई वो चार भागों में विभाजित है चार भागों में विभाजित है तो आप खड़े हो जाओं एक टांग पर तो चार भागों में विभाजित है एक्चली सारे भक्त रात को देर तक सेवा करते हैं और फिर सुबे सुबे तीन साड़े तीन बज़े उठी जाते है तो स्वाभाविक है कि थकान होई जाती है तो इसमें कुछ बुरा मालने की बात नहीं है कई शिक्षाओं में जो रामादन राये ने जब चतन्य महापरभू ने जीवन का लक्षिक है एक ये कोश्चन पूछा चतन्य महापरभू ने जीवन का लक्षिक है उसको चार विभागों में विभाजित कर दिया पहला जो लक्षिय है चतन्य महापरभू ने एक वर्ग बनाया ये हो भाय ये एक्स्टरनल है भाय है भारी है छोड़ो कुछ और बताओ और दूसरा जो वर्ग हुआ चतन्य महापरभू ने जो बताया चतन्य महापरभू को तो तीसरा वर्ग आया एहो उत्तम ये उत्तम है अब मजा आया बात का अब मजा आया और चोथा वर्ग है चतन्य महापरभू ने रावन राय का मूँ पकड़ लिया बंद कर दिया बस करो बस करो और नहीं सुन सकता ये चोथा वर्ग है ओ क्या क्या डिसकेशन हुई होंगी वो जो मूँ बंद कर दिया था डिसकेशन का वो भगवान के दिया से लिखा नहीं हुआ इसके अंदर क्योंकि अगर अब पढ़ते हैं तो सीधा भोग में फस जाते हैं इसलिए कृष्ण दास कभी राज बुस्वामी ने लिखा नहीं याँ पर हम पर दिया करके हैं एक महत्वपुन बार जो एक तो चतन्य महापुर्पु का दृष्टी कून है चार रामानंद राय का क्या दृष्टी कून है चतन्य महापुर्पु तो बोड़ रहे हैं कि मुझे शिक्षा दो रामानंद राय क्या सोच रहे हैं Raymananda कहा है कि मैं तो वीना के तार हूँ इसको बजा गून रहे है इसको आप ही बजा रहे हो आप जो मेरे मुख में शब्द डाल रहे हो मैं तो वही बोल रहा हूं मेरे पास खुद कुछ नी है बोलने के लिए और ऐसा नही है ऐसा नही है कि रामानंदराय ने चतने महाबर्व को बोल दिया ऐसी बात खतम हो गई सेम लाइन बिल्कुल यही बात रामानंदराय ने परदिम्न मिश्र को भी बोली थी कि जिनोंने तुम्हें भेजाएं ना मेरे पास मैं तो वीना के तारूं बजाने वाले भई है सेम बात रामानंदराय ने परदिम्न मिश्र को भी बताई थी तो बात शुरू हो गई बात शुरू हो गई शिक्षाओं की चतने महाबर्व ने पूछा अच्छा बताओ कि जीवन का लक्षे का है रामानंदराय ने बोला कि वेल जीवन का लक्षे है कि करम करो करम करो वनाश्रम धर्म चतने महाबर्व ने रामानंदराय ने बोला कि वनाश्रम धर्म का पालन करो और उन्होंने एक बात और महतवपूने एक और महतवपून बात आपको बता देता हूँ रामानंदराय ने जितनी भी बातें चतने महापरभू को बोली उस सब का शास्तर से परमान दिया उस सब का हर एक बात का हर एक निश्कर्ष का रामानंद राये ने चतने महापरभू को शास्तर से परमान दिया ये बात श्रीला परोपात कह रहे हैं बहुत महत्रपून है हम जो वैशनम है, जो डिवोटीज हैं, जो परचारक हैं, वो भी जब परचार करें, तो उनको जो भी बात वो बोलें, उन्हें शास्तों से प्रमान देखे करनी चाहिए, ये बात बहुत महत्रपून है, तो रामानदराय ने बोला, वनाशनम धरम का पालन करना, जो है, वो लक्षय है, जीवन का ओदेशय है, ये कर लिया तो चलो बात खतम देगी, चतने महापरभूने का, और रामानदराय ने उसका प्रमान दिया, स्वा अनुतिष्ठस्य धरमस्य समसिधिर हरी तोष्णा, के वनाशनम धरम का पालन करो, और उस धरम के पालन से, आप हरी को संत अनुतिष्ठस्ट करने का प्रियास करो, चतने महापरभूने को लिए ये हो भाय, फिर चतने महापरभूने प्रमान दिया, फिर चतने महापरभूने प्रमान दिया, भिर चतने महापरभूने बोला, धरमा, स्वा अनुस्थिता, पुम्साम, विश्वक, सेन, कथासु यह बेकार हुई बात हो यह अच्छी बात नहीं लग रही है एहो भाय यह तो भारी बात लग रही है यहाँ पर एक महत्वपुन बात जो यह है जो श्रीला पुरुपाद ने भी बहुत जोर दिया और हमारे वर्थमान कुछ आचारे है वो भी इस बात पर जोर दे रहे हैं कि चैतने महापुरु ने यह बोला एहो भाय यह चैतने महापुरु ने यह नी बोला एहो गलत यह बात बहुत महत्वपुन है वर्णाश्रम धर्म भाय तो है लेकिन एक भक्तों के समाज को चलाने के लिए जरूरी भी है इसलिए श्रीला प्रभुपाद ने भक्ति सिदानता सुर्श्री ठाकुर ने देवी वर्नाश्रम के बात कि उन्होंने बोला कि वर्नाश्रम चाहिए ब्रामक्षत्री वैश्य शूद्र चाहिए ऐसानिय के नहीं चाहिए ब्रह्मचारी ग्रस्त वानपरस्ति सन्यास यह भी चाहिए तो वर्न भी चाहिए आश्रम भी चाहिए क्यों चाहिए ताकि ववस्था ठीक से चलती रहे अगर हम इस मंदिर की भी बात करें तो यह मंदिर में क्षत्रिय भी चाहिए अगर क्षत्रिय नी होगा तो एक मैनेज्मेंट कैसे होगी, मंदिर कैसे चले पर। भरहमन की Tae – शिक्षाय देने के लिए वहषय भी चाहिए, घरस्त भी जो की पैसे लेके आएंगे मंदिर को चलाने के लिए और शुधर्वाइ इसे लोग भी चाहिए जो निए दोस्ते हो चारो तरह के लोगों को चलाने के लिए, मैनेज करने के लिए वर्नाश्रम धर्म की आवशक्ता है तो चाहे यह हो भाय है, लेकिन ऐसा नहीं है, यह हो गलत है, इसको छोड़ दो, वर्नाश्रम धर्म को छोड़ दो, हम दिविता के धरातल पर बात करेंगे हाला कि शिलापरुपाद एक्स्प्लेइन कर रहे है, शिलापरुपाद कर रहे है, चतने महापरुपु ने वर्नाश्रम धर्म इसलिए भी भाय बोल दिया था, क्योंकि वर्नाश्रम धर्म तीन प्रकृति के तीन गुनों के अंदर है, लेकिन भक्ति तीन गुनों से उपर है Shrina Prahupata जो लेकिन साथ ही, Shrina Prahupata चाही बोल रहे है, कि वनाश्यऽ्राम धरम की जरूरत है, वनाश्यच्णाम धरम को हम अंदेखा नहीं कर सकते हैं, लेकिन वनाश्यच्णाम धरम में फस जाना, यह भी कलत है, कुछी ब्हामन बन गया, मैं रहामन हूं, कोई सन्यास मिल गया, तो उसका दिमाग अगर खराब हो गया, उसका क्या इलाज आ जाए किसी को इस कौन में management की सेवा मिल गई, उसके दिमाग में यह आ गया ओ भाहिया यह तो मेरे पास बहुत महत्वकून पद है, उसी में फस गया तो बेकार हो गया तो वनाश्रम धर्म एक माध्यम है साध्य नहीं है साधन है साधन के रूप में वनाश्रम धर्म को स्विकार करना अच्छा है लेकिन उसको साध्य मानना गलत है इसलिए चतने महापरभु ने बोला एहो भाया फटा फट आपको बोल देता हूँ लेकिन क्योंकि पूरा नहीं हो पाएगा उसके बाद चतने महापरभु ने जब बोला एहो भाया तो अगली जो बात उन्होंने बोली कि कृष्ण को अपने कर्मों का फल अरपन कर दो अपने कर्मों का फल कृष्ण को अरपन कर दो और उसके लिए उन्होंने प्रमान दिया यद करोशी यद अशनाशी यद जुहोशी ददासी यद तपस्यसी कौंतेया तद कृष्व मत अरपना कि जो भी करो उसका फल भगवान को अरपन कर दो चतने महापरभु ने उसको भी रिजेक्ट करा दिया चतने महापरभु ने बुला यहो भाय यह भी भाय है कि आपने मैंने मान लिया कि जब आप करम का फल अरपन कर रहे हो तो आपने भगवान कृष्ण को परम भगवान तो मान लिया लेकिन आप कारे तो भौतिक स्तर पर कर रहे हो जो करम तो भौतिक स्तर पर किया फिर आपने भगवान को भगवान कृष्ण को परम सत्ता मान कर अपना फल अरपन कर दिया तो अभी भी आपका कनेक्शन है अभी भी आपका कनेक्शन है भौतिक जगत के साथ इस लिए चतनِ नमहापरुपू ने उसको भी बोल दिया एहो भाया उसके बाद रामानंध raja ने बोला कि स्वधर्म त्याग कि अपने धर्म का त्याग कर दो अपने धर्म का भव्यो मुक्षे श्यामी माशुचा चतने महापरभु नहीं बोला एहो भाहिय ये भी भाहिय है कि चलो तुमने अपने धरम से आ सकती छोड़ दी लेकिन भगवान में प्रेम तो उत्पन नहीं हुआ भगवान को भगवान के अंदर जो प्रेम जब तक उत्पन नहीं हुआ तब तक उसका क्या करूं उस बात का वो भी चतने महापरभु ने उसको भी बोल दिया एहो भाहिय ये तो अब रामानंद्राय भक्ती के अगले स्तर पर चले गए रामानंद्राय ने फिर बात किया ज्यान मिश्र भक्ती का तो पहले शुरू हुए थे करम से फिर करम मिश्र भक्ती आई फिर निश्काम करम आया फिर ज्यान अब अब जो है ज्यान मिश्र भक्ती आ गई अब ज्यान मिश्र भक्ती आ गई तो रामानंद्राय ने बोला कि ज्ञान मिश्र भक्ति जो है यह साध्य सार है चतने महापरभु नुमला एहो भाया यह भी भाया है क्योंकि mental speculation material platform पर चलती है भौतिक स्थर पर चलती है एहो भाया इसको भी छोड़ो कुछ आगे है तो बोलो मेरा मन कुंठी तो रहा है कुछ और बताओ कुछ और बताओ रामानंद राये ने बोला ज्ञान शुन्य भक्ति एई साध्य सार ज्ञान शुन्य भक्ति अब चतने महापरभु अगले वर्ग में आ गए चतने महापरभु ने बोला एहो है अब चतने महापरभु ने बोला कि हाँ ठीक है अब बात समझ में आने शुन हो गई अब कुछ और बताओ तो रामानंद राये ने फिर उसके आगे रामानंद राये ने बोला कि देखो इसके आगे तो फिर प्रेम भक्ती आगई प्रेम भक्ती सर्व साध्य सार चतने महापरपु ने बोला एहो है आगे बोलो और बताओ क्या है तुम्हारे पास तो फिर रामानंद राये ने बोला कि दास्य भाव में भक्ती दास्य भाव में भगवान की सेवा करना एही साध्य सार चतने महापरपु ने बोला एहो है आगे बताओ और क्या है तुम्हारे पास दासे भाव में भी चतने महापरभू उससे भी आगे जाना चाहते थे चतने महापरभू ने बोला देखो दासे भाव में भए का भाव होता है दास जो है स्वामी से डरता रहता है इससे आगे कुछ है तो बताओ तो फिर फिर रामा नंद्राय ने बोला साथ्य भाव एई साधन एई साथ्यसार जो साथ्य भाव ए यह साधन कसार है अब चैतनय महापरपु अगले बर्क में आगे चैतन мо creature भी बोला एय उत्तम इह उत्तम, यह उत्तम बात कर दी अब भय खतम हो गया अब भय खतम हो गया अब बात थोड़ी सी अच्छी लगने शुरू हो गई अब तुम उत्तम के वर्क में आगे हो इससे आगे कुछ है तो बताओ क्या इससे आगे कुछ है तुम्हाने पास तो रामानंद रायने फिर बात की वसल्ले भाव की रावानन ने का कि वसल्ले भाव के अंदर भगवान की सेवा करना भगवान की भाक्ति करना यही साध्य सार है चेतने मापरपुन का बहुत अच्छी बात है लेकिन इसके अंदर भी स्वामित्व की भावना है ममत्व की भावना है यह मेरा है इससे आगे कुछ है तो और बताओ तो रामानंद राये ने फिर बात की कांता रस की कि जो कांता रस है एही साधन सार जो गोपियों का प्रेम है यही जो है सारे साधनों का सार है यही जीवन का परम लक्षे है चितने महापरुपल ungef का इस से आगे भी कुछ है अब रामानंद राये अश्चा देक चेकत हो गए रामानंद राये ने अखा मेरा इतना जीवन भीत गया इसके आगे आज तक कभी किसी ने नहीं पूछा कै क्या इस से आगे कुछ है ये नहीं है तो रामानंद राय ने फिर बोला कि गोपियों की भक्ति से शेष्ट है श्रीमति राधरानी की सेवा चतने महापरभु ने का और सुनाओ और सुनाओ और सुनाओ मैं और सुनना चाहता हूँ तो फिल रावणान द्राय ने चतेने महापर्भु कोvania कश्रीमत राधरानी के भावो को परकट किया श्रीमत राधरानी और भागवान कृष्ण की लिलाओं के बारे में चरचा की तो चौथे वर्ख में आग रहा गए महापरभु महापरभु ने उनका रावान अंधराय का मुझ भन कर दिया उन्होंने बोला अब और मत सुनाओ अब मुझसे सुनाने जा रहा है तो ये जो शिक्षाएं ये जो शिक्षाएं और ये सारी शिक्षाएं ये सारा प्रसंद चतने चतामित के मध्य लिला के आठवे अध्या के अंदर लिपी बद है आप में रुची होगी तो पढ़ लेना जाके अगर रुची हो तो पढ़ लेना नहीं तो कोई बात नहीं जीवन चले जा रहा है कुछ प्रॉबलम नहीं है कुछ नहीं होगा तो दुबारा तो जनम लई लेंगे वो तो है ही है वो कौन चीन रहा है बार बार जनम लई लेंगे लेकिन अगर यहाँ पर कृष्ण दास कभी राज को सामी कह रहे है कि चतने महाप्रभू कि जो लीला रूपी समुद्र है उसकी एक भूंद तीनों लोकों को डुबाने की ताकत रखती है मैं कब उसको चकने की शम्ता परात करूँगा हमें भी यह सोचना चाहिए कि हम कब चतने महाप्रभू की जो लीलाएं हैं जो उनका आनन्दाम बुद्धि बर्दनम सदैव बढ़ने वाला और सुक परदान करने वाला जो परं सुक है जो यह सागर है मैं कब इसकी एक भूंध को चकने की मेरे में ख्षमता आएगी मैं कब इसको सीख पाऊँगा इसके लिए योगे बन पाऊँगा मुझमें कब यह योगधा आएगी तो यह योगधा हमारे में कैसे आएगी ये योगिता हमारे में आएगी जब हम वर्तमान वैशनों से प्रेम संबंद बनाएंगे हम उनसे विरे का अनुभव करना शुरू करेंगे तो ये जो प्रेम संबंद है जो विरे है वर्तमान भक्तों के साथ दीरे दीरे उसका दाइरा बढ़ेगा तो हमारे आचारे वर्ग पे चला जाएगा आचारे वर्ग से शीला प्रभुपाद शीला प्रभुपाद से आगे गुरु परंपरा और फिर उससे आगे बढ़ते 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 जैसे जैसे हमारा दायरा बढ़ेगा धीरे धीरे बढ़ते बढ़ते वो श्री गौर निताय की शरन ले लेगा उनके चरनों की और बढ़ते बढ़ते श्री शी रादा कृष्ण के चरन कमलों की शरन मिल जाएगी तो जाना बहुत दूर है जाना बहुत दूर है लेकिन समस्या क्या है दुरस्ते की दूरी की प्रॉबलम नहीं है प्रॉबलम यह है कि हम लोग अभी तक हमने यात्रा शुरू नहीं की भक्तों के साथ हम जो विरह का अनभव कर से के ऐसा हम कोई प्रयास नहीं कर रहे है यह भूट दुखद मिशया है हमें कोशिश करने चाहिके कि हमें भक्तों से विरह कानभवो यह पूरा इस अध्याय का यह सार है रावानंद रह का जो ई जु भजन ए नॉरतमदाश टाकूर का इसका ऑ्ड़ सार है विरह कानभव कैसे कर पाएंगे रामानंद राय से हम विरे कान भव कैसे कर पाएंगे ये सोचने में अपनी पूरी ताकत लगा दो और दूसरी बात जो चेतने महाप्रभु ने रामानंद राय रूपा गोस्वामी सनातन गोस्वामी हरिदास ठाकुर के द्वारा चतने महापरुम ने दिखाया कि वर्नाश्रम धरम को साधन समझ के स्विकार कर लो साध्य मत माल लेना अगर आप ब्रामने अक्षत्रिय वैश्य शुद्र इस कौन के अंदर किसी भी स्तर पर रो उसको सरवे सरवा मान कर उसमें प्लीज फस मत जाना आपको कोई बड़े से बड़ा ओदा मिल गया आप बड़े से बड़े प्रचारक बन गए कोई इसमें अश्चेरे की बात निया बगवान की शक्ती से सारे काम हो रहे हैं आप इस वर्नाश्रम को बगवान की सेवा में लगा के आगे बढ़ जाओ इसके अंदर फज कर अपने अध्यात्मिक जीवन को उसका गलामत घोट देना बहुत मुश्किल है यह बात हम लोग जो सेवा हमें मिलती हैं हम उसी सेवा के अंदर फज जाते हैं और इतनी बुरी तरह से फज जाते हैं कि हम दूसरे वैशनों से द्वेश करना शुरू कर देते हैं, कहां तो हमें वैशनों से प्रेम संबन्द पैदा करने हैं, जिससे हम उनसे विरया अनुपव करें, और कहां हम सेवाओ का ऐसा प्रयोग करना शुरू कर देते हैं, उनमें इतना फस जाते हैं, कि हम दूसरे वैशनों से ध्वेश करना अरुम शुरू कर देते हैं ये तो कोई भक्ति नहीं है, ये भक्ति के बिल्कुल विरुद सिधानत है ये अब सिधानत है, इसमें मत फस के, इतनी मुश्किल से, सू दुरलब ये सू दुरलब हमें कृष्ण प्रेम प्राप्त करने का साधन मिल है प्लीज, इसको ठोकर मत माओ, जानिया भूजिया विश्खाएनू, जान भूज कर विश्ख मत खाओ, विनम्रता के भाव से, हर चीज को भगवान के सेवा में लगाओ, और सारे भैष्णों से, प्रेम सम्मंद बनाने की कोशिश करो, हर भैष्णों को अपने से श्रिष्ट मानो जैसे हनुमान जी जितने भी भगवान राम के सेवक थे, हनुमान जी ये सोचते थे, कि ये सारे जितने भी वानर और भानू है ये यहां तो मेरे बराबर हैं, हमसे श्रिष्ट हैं जब हनुमान जी आयोध्या में गए और आयोध्या में जाकर जब माता सीता को मिला तो माता सीता के मन की शंका दूर करने के लिए हनुमान जी ने बोला कि देखो, हीतरो जना मैं तो हीन व्यक्ति हूँ एक संदेश, एक जगा से दूसरी जगा लेके जाने के लिए प्राइम मिनिस्टर को थोड़ना भेजते हैं चप्राशी को भेजते हैं इसलिए भगवान राम ने प्राइम मिनिस्टर को नहीं भेजा एक चपड़ासी को भीज दिया आपके पास मैं चपड़ासी हूँ यह हनुमान जी कह रहे है कि मैं चपड़ासी हूँ हीतरो जना मैं हीनूँ मैं बहुत नीच विक्ति हूँ तो आप सोचो कि जब एक नीच विक्ति यहां तक आ गया तो भगवान राम की जो बाकी सेना के जो लोग है जो मेरे से बराबर या मेरे से श्रेष्ट है उनके लिए यहा ना कौन सी बड़ी बात है इस हनुमान जी के इस भाव को अंगिकार करके भगवान की सेवा में लगो अपने आप में पून्ह नहीं हो सथी जब तक हम भगवान के वैषनों भगवान के सेवकों जो दूसरे वैषनम है जब तक हम उनके प्रती शद्धा और उनके प्रती श्रेष्टा का भाव ने लिखेंगे कि वो श्रेष्ट है हम ही नहीं अगर हनुमान जी ऐसा सोच रखते है तो हमें क्या समस्या है हम क्या हनुमान जी से भी बड़े है हम क्या हनुमान जी से भी श्रेष्ट है हमें ऐसे सोचने में कोई समस्या नहीं है अगर अगर आम ऐसा नहीं सोच रहे तो केवल और केवल हमारे हंकार के कारण है हंकार को त्याग दो ये हंकार है जो हमें कृष्ण प्रेप प्राप्त करने से रोक रहा है ये हंकार हमारा दुश्मन है इसको मित्र समझ के अपने गले मत लगाओ ये आपके गले लगकर आपकी पीट में छूरी मार रहा है पहचान लो इसको छोड़ो और दूसरे वैशनों की शरन स्विकार करो उनसे बार-बार माफी मांगो कुछ कारण नहीं है तो भी वैशनों से माफी मांगते रो कि अगर मिर से कुछ अपराद हो गया हो प्लीज मुझे ख्षमा कर देना ऐसा बोलने से आपको कोई हाने नहीं होगी आपका गर्व जरूर तूटेगा हंकार पर चोट आएगी लेकिन व्यक्तिकत रूप से शारेजियर रूप से आपको कोई हाने नहीं होगी भक्ति में तो प्रक्ति ही प्रक्ति है प्लीज इस बात पे इस बात पे अनुसरन अनुकरन अनुमरन जो करना है करो इस बात को फालो करो इस बात को अपने जीवन में उतारो जो हनुमान जी सोचने वैसा सोचना शुरू करोगे तो अवश्य एक दिन आएगा कि हम लोग भी वैश्नों के माथ्यम से भगवान से विरे का अनुभव कर लेंगे और रामानंद्राय कह रहे है कि यही साध्य सार है हरे किष्णा पाफ्ता इस विशे में अगर कोई प्रशन है या कुछ हाँ हाँ वैश्नों से विरे कानुभव करना यह भक्ति का सिथान्त है वैश्नों से ऐसे काम करो कि हमें वैश्नों से विरे महसूस होना शुरू हो जाए पूरा अपनी चेतना इसी में जोंकतो तो देखना भक्ति में कैसे आगर बढ़ोगी यह बंगती का सिध्धानत है ओके? वैशनव की वास्तिक परिवासा क्या है? वैशनव की परिवाशा है जो वैशनव वो है, वैशनव वो निए जो भगवान की सेवा कर रहा है वैष्णव हुआ है जो भगवान के भक्तों की जो दूसरे वैष्णव की सेवा कर रहे है वो असली वैष्णव है इसलिए चैतने महापुपु जी सब पूछा गया कि आप कोन हो आपकी क्या परिवाशा है तो चैतने महापुपु ने बोला मेरी एक ही पेचान है गोपी भरतूर कृष्ण के दासों के दासों का दास यह मेरा परिचे है, यही परिचे हमें बनाना पड़ेगा, वैशनव हो है, जो कृष्ण के दासों के दासों का दास है, वही असल है वैशनव है, जो भगवान की साक्षाद सेवा करके वैशनों का तिरसकार कर रहा है, वो वैशनव नहीं है, वैशनों के नाम पे कलंग है, व वो ब्रह्म बंधु है, वो ब्रह्मन नहीं है, वो वैष्णव नहीं है, वो असली भग्त नहीं है, वो कनिष्ट वैष्णव है, उसको भौट टाइम लगेगा, उत्तव कोटी का वैष्णव पनने के लिए, भग्तों से, अगर किसी भग्त को दो दिन नहीं देखा, तो दिम या फोन मिला लेता हूँ ये विरे कि अमने भक्तों के बारे में सोचा वो पता नहीं क्या कर रहा होगा उससे कुछ पूछता हूँ उसको कुछ बताता हूँ गुह हम आख्याती प्रच्छती भूंगते भोजते चायए उसको अपने घर पर साथ खाने के लिए बुलाता हूँ या हम उसके घर पहुँचाँगा पर साथ खाने के लिए नहीं तो बेचायनी होनी शुदूर हो जाए मन में कि हाँ वो मिला नहीं बहुत देर से क्या हो रहा है कई घंटे होगे मिले होगे ये विरे है अब देख लो होई नहीं रहा है के बेड़ पे पड़े होगे आपको अक्सिजन का मास्क लगा होगा वेंटिलेटर चालू होगा दस सुयां यहाँ पे लगे होगी कैसे बवान का नाम ले लोगे कैसे स्वारन कर लोगे ये बता दो चलो करी नहीं सकते उस समय अगर वैशनव के साथ समंद होगा अगर मरते समय पता चलेगा कि हमारे समंद है के नहीं है उस समय आईस्यू के वार्ड में जब आप बिस्तर में असहाय पड़े होगे कफ पित से आपका गला रुंद जाएगा आपको आँकों से दिखाई देना बंद हो जाएगा मुझे घुर घुर की अवाज निकलेगी कृष्णा नहीं बोल पाओगे उस समय वैशनव होगे जो आपके पास खड़े हो के आपके सराने जोड़ जोड़ से बोलेंगे हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे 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 राम हरे राम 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 हरे हरे तो कृष्ण का समरन वैशनव कराएंगे हमारे में ताकत नहीं है कि हम वैशनों का समरन कर पाएंगे यही तो सबसे बड़ी कंदूजन है